अब बोलो भी दीदी का इंगेजमेंट तूट गया वो क्यों? दहेज के कारब लड़के वालों ने बोला 25 लाख पापा ने कहा बीश वो लड़के का प्राइस तो फिक्स था लो बाढ़ गे रहें अब ओ दिन दूर नहीं जब लड़कों को ले जाके बजार में बोलिया लगाईगे ये धुलाब 20 लाख का वो 25 लाख का और और 30 लाख का ऐसे क्या देख रहे हो? तुम्हारा भी बोली लगेगा एक दिन तुम्हारे भाईया का साली पिछले साल दा न? तो जो भाईया को फॉर्चुनर मिला थब तो पापा से नहीं बोली होगी कि पापा भाईया को क्यूं बेश दिये? क्या हुआ को जवाब नहीं है? आजकल हर किसी का यही प्रावलम है और खास करके लड़कियों का जहाँ भी जेको Facebook, Insta, Tutor हर जगा तो जो भी लड़का क्यों तुम्हारे यहां लड़का नहीं है लेकिन नहीं अपने भाई के साधी में भावी के यहां साया हुआ दिजाने लहेंगा पानना है उसी लहेंगे के साथ सेल्फी डालेंगी हैस्टाइग भावीज गिफ्ट मतलब लेना पड़े तो गिफ्ट औ जीवा और तुमको क्या लगता है इतना बड़ा-बड़ा केंपेण चला के नितिष्क मार देहज रोकवा लेंगे है और सच में कोई देहज रोकवा सकता है तुम और तुमारे जैसी लाखो करोरो लड़कियां या तो सेल्फ डिपेंडेंटेंट बनो या बड़ा-बड़ चला की एकल फिल में अग्रिक पास है तो मैंटरी पास हैं तो में य। में अग्री तुम यक्यृ करेंगेैं जहां है जिस लेवलő पर हैं उसी लेवलтор करेंगे सद्धी करेंगे इल्फुल्मा वाप धीकेगा तो अब लोगकंशे चलेगी और उसस दिन लुखे मैं भी ये तुम भी ही है तुम देहर किस बाद का